Hello everyone, welcome to my class. आज की इस क्लास में अपन theories of hardness and softness, यानी कोई भी एसिड बेस हार्ड है या सॉफ्ट है, इसके पीछे जो थ्योरी है, हार्ड सॉफ्ट जो इंटरेक्शन के पीछे थ्योरी है, हार्ड है वो हार्ड को ही प्रायोरिटी दे रहा है, हार्ड एसिड है वो हार्ड बेस के साथ रिएक्शन कर रहा है, सॉफ्ट एसिड है वो सॉफ्ट बेस के साथ इंटरेक्शन को प्रायोरिटी दे रहा है। इसको समझाने के लिए अलग-अलग थ्योरी दी गई है, अलग-अलग सिद्धांत दिए गए। तो वो कौन-कौन से सिद्धांत है? पहला है इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी, दूसरा है पाई बॉन्ड थ्योरी और तीसरा है Pitzer theory. Electronic theory, electronic जो सिद्धांत है उसके अनुसार जब हार्ड हार्ड के बीच, ये जो थ्योरी है वो हार्ड हार्ड इंटरेक्शन को समझाती है कि हार्ड हार्ड के बीच इंटरेक्शन है वो क्यों होती है और हार्ड हार्ड इंटरेक्शन से बने हुए जो कंपाउंड है वो स्थायी क्यों होते हैं। Hard acid hard soft, hard sorry hard acid वो हार्ड बेस के साथ इंटरेक्शन करना है या हार्ड बेस की हार्ड एसिड के साथ जो इंटरेक्शन है वो इफेक्टिव क्यों है और बना हुआ जो कंपाउंड है, जो प्रोडक्ट है वो स्टेबल क्यों है, उसको समझाया गया इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी के द्वारा। और इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ये कहती है जब हार्ड हार्ड इंटरेक्शन होती है तो उसमें कौन सा बॉन्ड बनता है, आयोनिक बॉन्ड बनता है, क्योंकि जो हार्ड एसिड है उसका छोटा आकार है, उस पर धनावेश की जो पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी है वो ज़्यादा है, इसके कारण ये छोटे आकार वाले क्षारक के साथ आयनिक बंध बनाने को प्रायोरिटी देता है। और इसको समझाने के लिए मैसो ने उसके साथियों ने उन्नीस सौ सड़सठ में हार्डनेस एंड Softness को दर्शाने वाली एक समीकरण दी, जिसके अनुसार ये समीकरण क्या है, पी के बराबर माइनस लॉग के ए बराबर A X plus B Y plus C, जहां के है वो लिगेंड धातु संकुल के वियोजन का साम्य स्थिरांक है, एक्स वाई है वो धातु के लिए पैरामीटर है, ए बी लिगेंड के लिए पैरामीटर है, जबकि जो सी है वो एक स्थिरांक है जो लिगेंड के साथ प्रयोग में लिया जाता है, जिससे सारे के सारे मान एक पैमाने पर व्यवस्थित हो सकते हैं। इसमें यह कहा गया कि जब y का जो मान है, जो वैल्यू है वो 2.8 से 3.2 के बीच में होती है, तब वे सारे के सारे जो एसिड हैं वो बॉर्डर लाइन के होते हैं। 2.8 से अगर वैल्यू कम है y की तो वो हार्ड एसिड होंगे और 3.2 से ज़्यादा है तो वो क्या होंगे, सॉफ्ट होंगे। ऐसे ही लिगेंड के लिए b की वैल्यू कि बी की वैल्यू जब 3 से 5 के बीच होती है तो वो जो बेस हैं वो क्या होंगे, बॉर्डर लाइन बेस होंगे, 3 से कम होंगे वो हार्ड होंगे और 5 से ज़्यादा होंगे वो क्या होंगे, सॉफ्ट। यानी वाई का मान बढ़ता है तो एसिड की Softness बढ़ती है और बी का मान बढ़ता है तो बेस की Softness बढ़ती है।
Pi bond theory, pi bond जो थ्योरी है वो मुलिकन एवं चेट के द्वारा दी गई है और ये सॉफ्ट सॉफ्ट जो इंटरेक्शन है उसको समझाने में काम में आती है कि जब सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन होती है तो वहाँ पे पाई बॉन्ड बनता है और सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन किसके, सॉफ्ट सॉफ्ट जब इंटरेक्शन होगी तो सॉफ्ट जो एसिड है उस सॉफ्ट एसिड के अंदर पाई जो अबंधी इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और लिगेंड के साथ क्या करेंगे, लिगेंड के जो वेकेंट ऑर्बिटल हैं उनमें अपना इलेक्ट्रॉन देकर के पाई बॉन्ड ये बनाएँगे और पाई बॉन्ड जो बनेगा वो स्ट्रोंग बनेगा और पाई बॉन्ड बनने के कारण सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन को क्या मिलेगी, प्रायोरिटी मिलेगी। तीसरा है पिट्जर थ्योरी। पिट्जर जो थ्योरी है वो लंदन एवं वांडरवाल बल हैं, उनका ये सिद्धांत है। लंदन फोर्स और वांडरवाल फोर्स को समझाने में ये थ्योरी काम में ली गई है, काम में आती है और इसके अंतर्गत ये भी सॉफ्ट सॉफ्ट इलेक्ट्रॉनिक जो थ्योरी है वो हार्ड हार्ड इंटरेक्शन को बताती है, पिट्जर जो थ्योरी है वो सॉफ्ट सॉफ्ट को बताती है, पाई बॉन्ड जो थ्योरी है वो भी सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन को समझाने का प्रयास करती है। अब है electronegativity and hardness and softness की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का हार्डनेस और Softness पे क्या प्रभाव पड़ता है। जनरली ये है, जनरल रूल भी ये है कि जो स्पीसीज जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी जिस स्पीसीज की वो उतनी हार्ड होगी, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी वो क्या होगी, सॉफ्ट होगी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पे हार्डनेस और Softness को समझाने के लिए एच एस ए बी जो प्रिंसिपल है उसमें आणविक जो कक्षक जो एटॉमिक ऑर्बिटल मिलने से जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं उन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का अध्ययन किया गया। और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल दो टाइप के, ल्यूमो और HOMO, highest occupied molecular orbital और lowest unoccupied, LUMO L U M O, unoccupied molecular orbital. जब कठोर जो स्पीसीज है, हार्ड जो स्पीसीज है, उसमें क्या होगा, होमो ल्यूमो जो गैप है वो अधिक होता है, जबकि सॉफ्ट स्पीसीज में होमो ल्यूमो जो गैप है वो क्या होता है, कम होता है। विद्युत ऋणता यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो हार्डनेस के क्या होती है, समानुपाती होती है। जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी किसी की हार्ड एसिड की और हार्ड बेस में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर ज़्यादा होगी तो वो एसिड हार्ड होगा, वो बेस हार्ड होगा और उसके बीच की इंटरेक्शन है वो हार्ड हार्ड इंटरेक्शन होगी। अब इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पे पियर्सन और पोलिंग दोनों में विरोधाभास है, दोनों के जो मत हैं वो सेम नहीं है। पोलिंग के अनुसार तो दो स्पीसीज के मध्य जब विद्युत ऋणता में जितना ज़्यादा अंतर होगा उनके मध्य बनने वाला बंध उतना ही प्रबल क्या उतना ही प्रबल होगा और आयोनिक होगा। और इसके बेस पे सीजियम फ्लोराइड जो कि सबसे प्रबल आयनिक यौगिक है, क्योंकि यहाँ पे सीजियम सबसे ज़्यादा विद्युत धनी है और फ्लोराइड सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणी है, दोनों के बीच बना हुआ आयोनिक जो बॉन्ड है वो स्ट्रोंग होगा और सबसे ज़्यादा आयोनिक ये यौगिक होगा। जबकि पियर्सन थ्योरी के अकॉर्डिंग सीजियम फ्लोराइड है वो क्या होता है, अस्थायी होता है, बनता ही नहीं है। सीजियम आयोडाइड और लिथियम फ्लोराइड के बीच ये रिएक्शन करवाई गई है जिसमें सीजियम फ्लोराइड बनना चाहिए पोलिंग के अकॉर्डिंग जो कि स्थायी है, जबकि पियर्सन थ्योरी के अकॉर्डिंग ये रिएक्शन होती ही नहीं है, ये अभिक्रिया नहीं होती है, जबकि इसके विपरीत रिएक्शन होती है जिसमें सीजियम आयोडाइड बनता है और इस रिएक्शन को अपन H S A B principle से समझा सकते हैं। इस विरोधाभास की व्याख्या इन यौगिकों की परमाणुवीकरण ऊर्जा यानी इनका एटमाइजेशन जो एनर्जी है उसके बेस पे की जा सकती है कि सीजियम फ्लोराइड की एटमाइजेशन एनर्जी है वो इतनी है, लिथियम आयोडाइड, सीजियम आयोडाइड और लिथियम फ्लोराइड। सबसे कम एटमाइजेशन एनर्जी किसके, सीजियम आयोडाइड की, और सबसे ज़्यादा किसके, लिथियम फ्लोराइड की, जो हार्ड हार्ड इंटरेक्शन से बना उसकी सबसे ज़्यादा है और जो सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन से बना उसकी क्या है, कम है। इस अभिक्रिया जो ये अभिक्रिया हुई जो कि पोलिंग के अकॉर्डिंग नहीं होनी चाहिए, पियर्सन के अकॉर्डिंग हो रही है, इस जो रिएक्शन का जो इंडा, इसको इंड्यूस्ड करने वाला जो फोर्स है वो है हार्ड हार्ड इंटरेक्शन, ना कि सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन। दूसरी है mercuric fluoride plus barium iodide is equal to H G I two और बी ई एफ टू। यहाँ पे मरकरी है वो सॉफ्ट और फ्लोराइड हार्ड है, बेरियम है वो हार्ड है और आयोडाइड है वो सॉफ्ट है। तो soft soft hard hard soft से बने हुए ये कंपाउंड जब आपस में इनमें रिएक्शन हो रही है तो हार्ड हार्ड सॉफ्ट सॉफ्ट से ये बन जाते हैं। तो ये विक्रियाओं का प्रेरक बल तो हार्ड हार्ड इंटरेक्शन है, सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन तो बची हुई स्पीसीज के मध्य होकर उत्पाद बनाती है। तो ये लिथियम फ्लोराइड का ये बताया गया कि लिथियम फ्लोराइड है उसमें 25% कोवैलेंट करेक्टर होते हैं, 50% आयोनिक करेक्टर होते हैं और 25% पार्शियल चार्ज ट्रांसफर होता है। Thank you. ये तीनों थ्योरी आपको याद करनी है। उसके अलावा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो हार्डनेस और Softness की व्याख्या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पे कैसे की जा सकती है।